आज हम लोग बात करेंगे Rajasthani sub schools of miniature painting की। तो पहला जो पार्ट इसका था उसमें Rajasthani school of miniature painting के Origin and development को हम लोगों ने देखा था। अब बात करेंगे उसके सब स्कूल्स की। ये पार्ट 2 वीडियो है और जब पार्ट 3 वीडियो आएगा तो उसमें, अ, जो पेंटिंग्स हैं उसके बारे में सारी बातें होंगी। तो सबसे पहला मेवाड़ सब स्कूल है, इसके बारे में हम देखेंगे। तो, अ, स्क्रीन पे आपको कुछ क्वेश्चंस दिख रहे हैं जो मेवाड़ सब स्कूल से पूछे जाते हैं। बोर्ड के एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आते हैं और आपके होम एग्जाम भी होते हैं, तब भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम क्वेश्चन के रूप में मेवाड़ सब स्कूल्स या जितने भी स्कूल्स हैं उसको समझेंगे, जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो, अ, मेवाड़ सब स्कूल्स जो था वो राजस्थानी का बहुत ही, अ, फेमस सब स्कूल्स रहा है। उसमें जो भी पेंटिंग्स बनी हैं वो राजस्थानी आर्ट को एक अच्छा, अ, दर्जा या अच्छा प्लेस देने में, अ, अपना महत्वपूर्ण मतलब इम्पोर्टेंट रोल प्ले की कर चुकी हैं। तो, अ, जो सबसे डेवलप पेंटिंग थी पालम भागवत, वो भी, अ, राजस्थानी के मेवाड़ सब स्कूल से ही में ही बनाई गई थी। तो एक तरह से ये एग्जाम्पल के रूप में ले सकते हैं कि मेवाड़ सब स्कूल में जो वर्क हुआ उसने राजस्थानी को एक अच्छा, अ, अ, प्लेस, अ, या एक अस-, अच्छी पहचान, अ, दे दी थी। तो, अ, यह जो, अ, राजस्थानी स्टेट है उसमें मेवाड़ भी एक अच्छा, अ, प्लेस डिजर्व करता है। तो उसके बाद जब इसके हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू की बात करेंगे तो इसके व्यू से भी इंडिया में miniature painting में मेवाड़ अपना एक अच्छा प्लेस रखता है अपनी पेंटिंग्स की वजह से, जो अपनी पालम भागवत की पेंटिंग उसकी वजह से, अपने अच्छे काम की वजह से। तो ये सारी चीज़ों की वजह से मेवाड़ फेमस था और मेवाड़ के वर्क्स फेमस थे। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात एक आती है कि पूरे राजस्थानी में जितने भी राजस्थानी के सभी स्कूल्स हैं या राजस्थानी पेंटिंग है उसमें राधा और कृष्ण की पेंटिंग ज़्यादा बनी है या उनका कंट्रीब्यूशन ज़्यादा रहा है। तो जब कोई ऐसा टॉपिक, अ, बार-बार लिया जाता है किसी प्लेस में तो वो टॉपिक का भी रोल उस आर्ट को डेवलप करने में हो जाता है। जैसा कि स्क्रीन पे दिख रहा है कि राधा कृष्ण लीला जो टॉपिक था उसका भी कंट्रीब्यूशन मेवाड़ स्टाइल को रहा है, क्योंकि वो उस पर बहुत अच्छी अच्छी पेंटिंग्स बन, बनने लगी थी, राजस्थानी में बनी हैं। भागवत पुराण के भी बहुत सारे सब्जेक्ट पेंटिंग के रूप में लिए जाते थे।
तो अभी जो भी आंसर आप देख रहे हो तो उसका जो रूप है या sub school से जितने भी क्वेश्चन आएंगे उसका जो फॉर्म है, जो आंसर देना है हमें, उसका कुछ बेस, बेसिक कॉन्सेप्ट है कि पहले हम इंट्रोडक्शन पार्ट को रखेंगे। जो अभी हमने हम मेवाड़ का देखा वो एक इंट्रोडक्शन पार्ट था, अभी कुछ और भी बचा है। तो सबसे पहले एक इंट्रोडक्शन हम देंगे उस sub school के बारे में, उसका सब्जेक्ट मैटर देंगे, किस टॉपिक पे उसमें पेंटिंग बनी है। उसके बाद उसके मेन कैरेक्टरिस्टिक्स पे जाएंगे, उसकी जो विशेषताएं उसके बारे में बताएंगे, फिर फिगर्स कैसे उसमें थे वो बताएंगे, फिर कलर स्कीम को बताते हुए उस sub schools के आंसर को हम ख़त्म कर देंगे। इतनी चीज़ें हमें उसमें बतानी होंगी। तो आइए फिर देखते हैं, अभी उसका इंट्रोडक्शन बचा है मेवाड़ का, कुछ चीज़ें हमने जान ली, फिर कुछ चीज़ों को अभी और देखेंगे। तो जो मेवाड़ sub school से जो वर्क होते थे तो वो करेक्टर में वो सिंपल ब्राइट कलर यूज करते थे, मतलब ब्राइट मतलब कि एक तरह से चमक होता था कलर्स में, वो यूज़ करते थे। और जो इमोशनल अटैचमेंट होता है, जो इमोशनल फील आता है फिगर्स में, वो चीज़ें बहुत अच्छी से वो पेंटिंग में दिखा पाते थे। इसके अलावा वो अपनी पेंटिंग्स में जो थीम्स लेते थे वो रागमाला के होते थे, नायिका भेद होते थे, कृष्ण लीला होती थी, रामायण के सीन्स होते थे, भागवत पुराण के सीन्स होते थे। इसके अलावा जो बैकग्राउंड बनाते थे तो उसमें बिल्डिंग्स बनाते थे, आर्किटेक्चर जो होता है उस उन चीज़ों को दिखाते थे अच्छे से, गुंबद जो होते हैं उन चीज़ों को दिखाते थे, इन सारी चीज़ों को बैकग्राउंड में बनाते थे। और उसके अलावा वो नेचर की चीज़ों को भी बनाते थे। और उसका जो फोरग्राउंड होता था, आगे का पार्ट होता था, उसमें भी बहुत तरह से डेकोरेटिव चीज़ें बनाते थे, फ्लावर्स से डेकोरेटिव चीज़ें बना देते थे, बर्ड्स बना देते थे। मतलब एक तरह से जो पूरी पेंटिंग मेवाड़ में होती थी वो एक तरह से एक बहुत ही सजी सजाई चीज़ों बनाई जाती थी। उसमें हर एक पार्ट को अच्छे से सजाया जाता था, या तो जो फोरग्राउंड होता था उसको अच्छे से डेकोरेट किया जाता था, सारी चीज़ों को बैकग्राउंड में बिल्डिंग्स बनाई जाती थी। तो ये सारी चीज़ें जो हमें दिखी हैं मेवाड़ में वो एक राजा जगत सिंह का टाइम पीरियड है, उसके टाइम ज़्यादा हमें दिखी हैं, 1628 से 1652 के बीच में। ये सारी चीज़ें अपने जो अच्छी चीज़ें हुई या कह लो कि जो अच्छे काम हुए उस बीच में ज़्यादा हुए थे। इसके बाद जब हम बात करेंगे इसके सब्जेक्ट मैटर की, तो रिलीजियस थीम तो जब इस Origin and development पढ़ा जा रहा था तभी तो समझ गए थे कि रिलीजियस थीम इसमें यूज़ होते थे, मतलब दो जो धार्मिक ग्रंथ थे उसकी कहानियों को लिया जाता था। रागमाला पे पेंटिंग बनी है, रसिक प्रिया पे बनी है, राधा और कृष्णा पे बनी है, नायक भेद पे बनी है, कोर्ट के सीन्स लिए गए हैं, बहुत सारे जनरल के लाइफ के सीन्स लिए गए, बर्ड्स एनिमल्स के सीन लिए गए, पंचतंत्र की जो कहानियाँ होती है उसमें से कुछ टॉपिक लिए गए। तो इन सारी चीज़ों पे ही वो पेंटिंग बनाते थे। तो जो अदर सब स्कूल्स होंगे मेवाड़ के अलावा बूंदी हो गया, जोधपुर, तो कुछ चीज़ें तो कॉमन मिलेंगी। राधा कृष्ण तो पूरे राजस्थानी में बना है, बर्ड एनिमल्स भी बने हैं, तो कुछ चीज़ें रागमाला भी कॉमन हो जाता है। तो कुछ चीज़ें तो हमेशा कॉमन होंगी, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें चेंज भी होती जाएंगी, जो कि आगे सब स्कूल्स में हम देखेंगे। इसके बाद मेन कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करेंगे, उसकी जो विशेषताएं होती हैं, उसमें पहला बात आता है ह्यूमन फिगर का। तो ह्यूमन फिगर में जो नोज़ होती थी वो छोटी और पॉइंटेड बनाई जाती थी, फेस राउंड वाले बनाए जाते थे, जो आइज़ होती थी वो फिश की तरह बनाई जाती थी, फिगर छोटे होते थे। लेकिन जो folk art, folk art means जो हमारे सोसाइटी, जो लोकल सोसाइटी होती है, उसमें जो आर्ट, जो छोटी छोटी चीज़ें फेमस होती हैं हमारे कल्चर में, उसका इफेक्ट टोटली उस पर दिखता था, जो पेंटिंग्स उसमें बनाई जाती थी। अब बात करें उसके कलर स्कीम की, तो मेन जो कलर्स थे वो येलो, रेड, ब्राउन थे, लेकिन जो डिफरेंट शेड्स वो बनाते थे, डिफरेंट कलर बनाते थे, तो उसको बहुत ही ध्यान से वो यूज़ करते थे। इसके अलावा जो एनिमल्स, बर्ड्स की पेंटिंग वो करते ही थे, लैंडस्केप की भी पेंटिंग करते थे, लैंडस्केप मतलब नेचर ड्राइंग की पेंटिंग करते थे, गारमेंट्स जो होते थे उसकी भी अच्छी पेंटिंग हुई है, देखने को मिली है मेवाड़ में, आर्किटेक्चर की हुई है, रोमांटिक सीन्स हुए हैं, रिलीजियस थीम शुरू से पता चल रहा है, रिलीजियस थीम की पेंटिंग हुई है, इफेक्ट ऑफ फोक art, folk art की भी चीज़ें उसमें दिखाई गई हैं, पेंटिंग्स में देख देखने को मिलती हैं। फोक आर्ट में जो वहाँ का कल्चर था वो सीधे सीधे उस पेंटिंग में दिखता है, रागमाला पे पेंटिंग बनी है। इन सब के अलावा जो ये स्कूल्स था, तो इसमें जो स्टैंडर्ड लेवल की जो आर्ट होती है वहाँ तक नहीं पहुँच पाया था, लेकिन इसमें जो चीज़ें दिखाई गई हैं वह बहुत सजाई हुई और जो कंपोजिशन पेंटिंग में होता था वो बहुत अच्छे तरीके से अरेंजमेंट तरीके से दिखाया, अरेंजमेंट उसका जो अरेंजमेंट है कंपोजिशन का वो बहुत अच्छा है। कंपोजिशन मीन्स मीन्स जो चीज़ें उसमें हैं, जो अलग अलग एलिमेंट्स हैं पेंटिंग में, उसका जो प्लेस है वो बहुत अच्छा फिक्स दिखा गया। कंपोजिशन सारे लोग पढ़े होंगे, कंपोजिशन संयोजन को कहते हैं, उसके सही सही चीज़ों को सही जगह पे रखने को। तो मेवाड़ में जो पेंटिंग बनी है उसका कंपोजिशनल अरेंजमेंट बहुत ही अच्छा देखने को मिला है। तो इसके साथ साथ मेवाड़ सब स्कूल ख़त्म हो जाता है। इसके बाद हम बूंदी सब स्कूल्स के बारे में जानेंगे, बूंदी के बारे में जानेंगे कि उसमें कैसे क्या इंट्रोडक्शन है, क्या कैसी चीज़ें शुरू हो। बात करेंगे अब बूंदी सब स्कूल्स की, तो स्क्रीन पे उसके उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं। अब इसकी इंट्रोडक्शन की बात करेंगे तो बूंदी एक इंडिया में एक ऐसा प्लेस था, उस मिनिएचर टाइम जो राजस्थानी का चल रहा था, तो उसमें एक ऐसा प्लेस था जिसमें जो बूंदी स्टाइल से जो पेंटिंग, पहली पेंटिंग बनी थी वो चुनार में बनी थी। और ये चुनार में जो पेंटिंग बनी थी ये रागमाला से रिलेटेड थी और ये 1561 में बनी थी। तो एक तरह से कह सकते हैं कि जो स्टार्टिंग था बूंदी स्टाइल्स का, बूंदी miniature painting का, वो चुनार से लिया गया है।
और मेन रूप से इसका टाइम पीरियड जो था वो सेवनटीन से नाइनटीन सेंचुरी के बीच में था Bundi sub school sub schools painting का। अब बात करें की जाए इसके सब्जेक्ट मैटर्स की तो इसमें जो मेवाड़ सब स्कूल्स थे उससे कुछ टॉपिक मैच करेंगे, लेकिन कुछ अलग टॉपिक भी हैं जिस पे पेंटिंग की गई है। तो उसमें पहला नाम आता है हंटिंग सीन्स का। तो हंटिंग सीन्स दिखाए गए इसमें, इसमें जो शिकार के दृश्य होते हैं वो सारी चीज़ें दिखाई गई, कोर्ट के सीन दिखाए गए, फेस्टिवल्स दिखाए गए, जनरल लाइफ की जो चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ों को लेके वो पेंटिंग बनाते थे। जो जनरल लाइफ की चीज़ें होती हैं, जो इंसान करता है, उन सारी चीज़ों को बनाते थे। नेचर की चीज़ों को शुरू से राजस्थान, पूरे राजस्थानी में नेचर की चीज़ों को बनाया गया है। लवर्स वाले सीन बनाए गए थे। तो ये उस समय की ज़्यादा लवर्स जो चीज़ें थीं वो अलग चीज़ें थोड़ा सा है। लैला मजनू पे पेंटिंग्स बनाई गई हैं, कृष्णा की स्टोरीज पे बनाई गई, रोमांटिक सीन्स कृष्णा के थे उस पर पेंटिंग बनाई गई है। और जो चित्रशाला होती है, चित्रशाला क्या होती है? चित्रशाला ऐसा प्लेस होता है जहाँ पे पेंटिंग, बहुत तरह की पेंटिंग्स का वर्क होता है या एक तरह से डिस्प्ले होता है। तो बूंदी स्टाइल पूरे राजस्थान में एक चित्रशाला की तरह हमें दिखती है, जो उसकी पेंटिंग्स हैं इतनी अच्छी उसकी पेंटिंग्स हैं। तो एक तरह से कह सकते हैं कि बूंदी स्कूल का बहुत ही रिलेशन मुग़ल स्टाइल से रहा है, अच्छा रहा है। और यह जब अपने सबसे हाई पॉइंट पे बूंदी स्टाइल पहुँची थी तो उसका जो टाइम था वो एटीन सेंचुरी के मिडिल का टाइम था, जब बूंदी स्टाइल अपने सबसे हाईएस्ट पॉइंट पे थी, सबसे अच्छे कंडीशन में थी। तो अब बात करें इसके मेन कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टरिस्टिक्स की, मुख्य विशेषताओं की, तो जो इसमें ह्यूमन फिगर होते थे वो छोटे होते थे लेकिन पतले और लंबे बनाए जाते थे। छोटे होते थे लेकिन वो पतले पतले लंबे लंबे बनाए जाते थे। लेकिन जो मेवाड़ की स्टाइल्स थी उससे ये अलग बनाई जाती थी, उससे और अच्छी थी। कुछ चीज़ें उसी तरह से हैं लेकिन उससे भी अच्छी, जैसे फेस राउंड बनते थे मेवाड़ में बनते थे लेकिन उससे अच्छा बनाया गया है। पॉइंटेड नोज थी, स्लिम मतलब पतली कमर बनाई जाती थी, अट्रैक्टिव मेवाड़ से बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाया गया है इसमें। तो मुग़ल स्टाइल्स की तरह जो मुग़ल स्टाइल में जिस तरह से ड्राइंग की जाती है, फाइन ड्राइंग होती है, ब्लैक लाइंस होती है, उसका भी you, use यहाँ पे किया गया है। एक तरह से मुग़ल स्टाइल का भी इफेक्ट इसमें देखने को मिलता है, जो कि Origin and development में आप लोगों ने देखा था कि मुग़ल भी बाद में आके राजस्थानी में रिलेशन अच्छा हो जाता है मुग़ल राजपूतों का, तो उसका इफेक्ट भी देखने के लिए मिलता है। और लाइट एंड सेट का भी इफेक्ट ये अच्छी तरीके से कर पाते थे।
उसके बाद इसकी कलर स्कीम की बात करेंगे तो राउंड फेस जो बनाते थे उसमें लाइट एंड सेट का इफेक्ट बहुत अच्छा दे पाते थे। ये वाटर में जो रिफ्लेक्शन होता था उसे सिल्वर कलर से दिखाते थे, सिल्वर सेट से दिखाते थे। स्काई को, एनिमल एंड बर्ड्स को भी अच्छे तरीके से कलर कर सकते थे, उसको दिखा पाते थे। फेस्टिवल सीन्स को अच्छे से कलर करते थे। बारहमासा पर्सपेक्टिव की चीज़ों को, कोई चीज़ दूर जा रही है, कोई चीज़ पास आ रही है, इन सारी चीज़ों को वो अच्छे से दिखा पाते थे। लाइनर ब्यूटी बहुत सारी अच्छी चीज़ों को सुंदर तरीके से प्रेजेंट करके दिखाते थे। आर्किटेक्चर अच्छा था, गारमेंट्स अच्छे बनते थे, लोनली लेडीज़ के फिगर्स बनते थे, अकेली कहीं पे कोई लेडीज़ बैठी उसके पेंटिंग्स बनते थे। तो ये सारी चीज़ बूंदी के बहुत अच्छे माने जाते थे, यही इसकी विशेषता भी रही है। चमकदार रंगों का यूज़ हुआ है, ब्राइट कलर्स का यूज हुआ है। ऑरेंज और ग्रीन कलर्स मेन मेन कलर्स में आते थे उस टाइम पे, मेन कलर के रूप में यूज हुआ है उसका। लेकिन उस लया रिदमिक लाइनिंग का भी वर्क हुआ है, लयात्मक जो होता था, रिदम जिसे कहते हैं, जैसे कोई डांस करता है उसमें रिदम आती है, कोई ड्राइंग कोई लाइन ड्रॉ करता है उसमें रिदम आती है, वैसी लाइंस का यूज देखने को यहाँ मिलता है। वर्मिलियन भी यूज़ देखने को मिलता है पेंटिंग में। येलो कलर के भी कुछ बॉर्डर्स यहाँ पे देखने को मिलते हैं। लव सीन्स देखने को मिलती है, इमोशनल फीलिंग जो पेंटिंग्स में देखने को मिलती है बूंदी sub school में। ये सारी चीज़ें बहुत तरीके से जो पेंटिंग में दिखाई गई है वो अट्रैक्ट करती है लोगों को। अब इसके बाद जो जोधपुर सब स्कूल्स की बात करेंगे, जोधपुर सब स्कूल के क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं स्क्रीन पे। इसके थोड़े से इंट्रोडक्शन को हम लोग जान जाते हैं। तो जोधपुर जो है वो सेकंड लार्जेस्ट सिटी है राजस्थान की, और यहाँ यह एक टूरिस्ट प्लेस है। और इंडिया में यह एक अच्छा आ, आ, अपना प्लेस रखता है जो जोधपुर है। और बहुत सारे यहाँ पे बहुत सारे जो प्लेसेस हैं वो घूमने लायक है, फोर्ट्स हैं वहाँ पे, बहुत सारे लैंडस्केप की चीज़ें हैं, अट्रैक्टिव चीज़ें हैं, सुंदर चीज़ें हैं, जिसे लोग देखने के लिए इंडिया से कई पार्ट से लोग देखने के लिए आते हैं। तो इस समय का जो मेन क्रिएशन था जोधपुर sub school का ढोला मारू था। तो ढोला मारू मेन सब्जेक्ट के रूप में इस समय लिया जाता था, मेन सब्जेक्ट के रूप में ढोला मारू लिया जाता था इस समय पे। और कृष्णा कृष्णा तो पूरे राजस्थानी में ही एक सब्जेक्ट के रूप में कॉमन सब्जेक्ट है, वो तो वो तो एक सब्जेक्ट अच्छा रहा ही है। और ढोला मारू के लव स्टोरी सीन को भी लिया जाता था, सब्जेक्ट उससे उठाए जाते थे, जो उसकी स्टोरी होती थी लव की, उससे टॉपिक उठाया जाता था। ढोला ढोला मारू केमल पे सवारी कर रहे हैं, राइडिंग कर रहे हैं, उसकी पेंटिंग बनती थी। मारू ढोला को मैसेज पहुंचाता है कि उसके फ्रेंड्स उसे दुख देते हैं। इस सारे सीन को, इस सारे फिगर्स को, इस सारी कहानियों के पार्ट को पेंटिंग में दिखाया जाता था, लिया जाता था।
और इसके बाद बात की जाए कि जो उसके सब्जेक्ट मैटर थे तो वो रिलीजियस थीम होते थे, रामायण के होते थे, महाभारत के होते थे, भागवत पुराण के होते थे, कृष्ण रुक्मणी के होते थे, रुक्मणी कृष्ण की वाइफ होती थी जो दुर्गा के चरित्र जो अलग अलग कैरेक्टर होते हैं उसको दिखाया जाता था और बहुत अच्छे तरीके से वो इसे दिखा पाते थे। फोक लोरीज जो होती थी, हमारी डेली लाइफ की चीज़ें, आसपास की चीज़ें, उसे दिखाया जाता था। लेजेंडरी हीरो जो उस समय के होते थे वो दिखाए जाते थे। पंचतंत्रा के स्टोरीज दिखाई जाती थी। Singer, dancers, portrait, court scene, ragmala, ये आसानी से उस समय पे देखने को मिलती है या अच्छे तरीके से उस समय इस पे पेंटिंग्स बनाए गए हैं। मेन कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो उसमें जो ह्यूमन फिगर्स आते हैं उसमें ज़्यादातर वुमेन जो वुमेंस के फिगर थे उस पर ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया था। जो हाई फोरहेड होता था, लॉन्ग पॉइंटेड नोज़ बनाई जाती थी, आइज जो होती थी वो आलमंड्स की तरह होती थी, सिंगल और डबल टाइप्स के चिन्स जो होते थे वो बहुत अच्छे से बनाए गए हैं। मतलब कोई एक साइड का फिगर बनता है तो उसके एक चिन्ह दिखते हैं तो वो भी अच्छा बनाया गया है। जो फ्रंट व्यू है जिसमें डबल चिन्ह दिखते हैं वो भी अच्छा बनाया गया है। फिगर जो होते थे टाल और मस्कुलर बनाए जाते थे, लंबी लंबी मूछें होती थी, डिफरेंट टाइप के वो टर्बन पहने होते थे, जैसे कोनिकल राउंड को राउंड वाली, स्ट्रिप वाली, ऐसे टाइप के वो बहुत तरीके से पगड़ियाँ पहने हुए दिखाए जाते थे। ये राजस्थान स्कूल की कुछ पर्टिकुलर स्टाइल होती थी, वो उसमें देखने को जोधपुर sub school में देखने को आसानी से मिलती है हमें। अब बात करेंगे उसके कलर स्कीम की, तो वो नेच, वो नेचर को बहुत अच्छे तरीके से पेंट कर पाते थे। एक तरह से कहा जाए कि वो नेचर के बहुत ज़्यादा करीब थे। Bright yellow, orange, green colours को यूज करते थे और प्रपोर्शन जो होता था हर एक चीज़ का वो बहुत अच्छे से उसमें दिखता था। कोई भी वर्क करते थे, कोई भी ड्राइंग करते थे, उसका प्रपोर्शन बहुत अच्छा था वो। तो <clears throat> फ्लावर्स, ट्री, क्लाउड्स के इफ़ेक्ट, उसमें लाइट एंड डार्क के इफ़ेक्ट, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी देखने को मिलती हैं। राज किंग्स के पोर्ट्रेट उस समय बहुत अच्छे बनाए जाते थे और कुछ जगह तो ऐसा भी देखा गया कि जो किंग्स हैं वो हुक स्मोकिंग कर रहे हैं, हुक्कास पी रहे हैं, ये सारी चीज़ों को भी उस समय दिखाया जाता था। अब इसके बाद Kishangarh sub school की बात करेंगे तो Kishangarh sub school का क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। अब इसके इंट्रोडक्शन की बात करेंगे तो Kishangarh जो इस, वो राजस्थान के सेंटर में स्थित है, सेंटर में पड़ता है Kishangarh स्टेट जो प्लेस है वो राजस्थान स्टेट के अंदर। तो जो इस समय की चीज़ें थी जो वो भी रिलीजियस चीज़ें बनाते थे, जो फेसेस बनाते थे उसमें बहुत सारी चीज़ें आसानी से दिखती थी, सेंसिटिव चीज़ें बनाई जाती थी। जो मैन वुमेन के फिगर थे, नोजेस थे, चिन्स थे, डीपली कर्व आइज़ बनाई जाती थी और जो उसके हेयर्स थे वो बहुत सुंदर बनाए जाते। स्कूल में ये सारी चीज़ें हेयर्स पे, चिन्स पे, नोज़ पे ज़्यादा वर्क होता था। इस समय पे ये सारी चीज़ें ज़्यादा होती थी।
और ये सारी चीज़ें कब हुई थी? जब जोधपुर के किशन सिंह जो थे, उनके जो आठवें पुत्र राजा उदय सिंह थे, उस टाइम पे ज़्यादा मतलब कि राजा उदय सिंह के जो जोधपुर के राजा थे राजा उदय सिंह, उनके जो आठवें सन थे किशन सिंह, उनके टाइम पे ज़्यादा हुई है। The state of known as Kishangarh, जिसकी वजह से किशन सिंह के समय में ज़्यादा हुई, तो जब ज़्यादा उनके समय में हुई तो उसी के नाम से ये पूरा प्लेस का नाम भी पड़ गया किशनगढ़ नाम से। और इस समय की जो फेमस पेंटिंग रही है बनी ठनी। बनी ठनी का मतलब होता है जब से लोकल लैंग्वेज में बोला जाता है बनी ठनी मतलब सजा सज संवर के गाँव में बोला जाता है बन ठन के जा रही हो, मतलब सजी सजी हुई पेंट चीज़ों को बनी ठनी बोला जाता है। जो सजे सजे रहते हैं उनको बनी ठनी बोला जाता है। जैसे लोग तैयार होते हैं कहीं जाने के लिए कि बन ठन के जा रहे हैं, तो जो पेंटिंग तुम लोग राधा की बनी ठनी जो टॉपिक है उसको जब देखोगे तो उसमें भी लगेगा जो पेंटिंग है उसमें वो बहुत ऑर्नामेंट्स पहने हुए, बहुत अच्छे से सजी सज के बैठी हुई दिखाई गई है। बनी ठनी का ये मतलब था उसमें, और इस पर ज़्यादा पेंटिंग बने हैं उस टाइम पे। सब्जेक्ट मैटर की बात की जाए तो हंटिंग सीन्स होते थे, कोर्ट सीन होते थे, रिलीजियस थीम्स होती थी, गीत गोविंद के पे पेंटिंग बनाई गई है, राधा और कृष्ण के पेंटिंग बनाई गई है, भागवत पुराण पे बनाई गई, नायक नायिका बिहारी सतसई और नाइट के सीन्स बनाए गए। ये चीज़ अलग दिख रही है नाइट के सीन्स। किशनगढ़ में नाइट के सीन्स भी अच्छी तरीके से दिखाई गई है। और किशनगढ़ में लेक के फिगर्स भी बहुत अच्छे दिखाए गए हैं। जो आर्टिस्ट होते थे वो स्पोर्ट्स, बोटिंग सीन्स, ये सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से दिखाते थे। जो लाल बाजरा होता है, रेड बोट होती है, उसको अच्छे से दिखाते थे। बोट ऑफ लव जो कपल वाली बोट होती थी उसको अच्छे से दिखाते थे, जिसे प्रेम की नौका भी बोला जाता था। इन चीज़ों को वो इस समय दिखाते थे। नाइट के सीन्स को बहुत अच्छे से दिखाया जाता था। ये और मेवाड़ में भी बनाया गया, लेकिन वहाँ पे उतना अच्छा नहीं हो पाया था। लेकिन किशनगढ़ में मेन रूप से नाइट के सीन्स बहुत अच्छे बनाए जाते थे। मून लाइट सीन्स जो उसका इफेक्ट लाइट का आता था, मून लाइट का, वो अच्छे से दिया जाता है। येलो लाइट जो लैंप की लाइट होती है वो बहुत रियली बनाई गई है, रियलिटी के साथ बनाई गई है, जो कि अट्रैक्टिव है, जिसे रियलिटी का हमें एक तरह से कह लो कि जो जो येलो लाइट दिखाई गई है, नाइट के सीन्स दिखाए गए हैं, वो एकदम रियल लगते हैं। अब बात की जाए कि तो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स की, उसकी जो मुख्य विशेषता है उसकी बात की जाए तो जो किशनगढ़ sub school था, इसमें जो करेक्टर्स होते हैं, इंपॉर्टेंट करेक्टर होते हैं, तो वो औरतों को लेके ही थे। मेन रूप से जो लेडीज़ होती थी वो लहंगास पहनती थी और चोलीस पहनती थी। तो ये मैं फिगर फिगर जो उसके होते थे, मेन कैरेक्टरिस्टिक्स में जैसा पीछे, पीछे आप लोगों ने देखा था, तो उसी तरह से इसके अंदर वो ऑर्नामेंट्स पहनते थे, ज्वेलरी पहनते थे, डायमंड्स पहनते थे। जो मेल्स थे वो हाई टर्बन्स पहनते थे, लंबी पगड़ियाँ पहनते थे। तो ये सारी चीज़ें वहाँ उसमें दिखाई देती हैं। और जो उनकी नेक होती थी वो बहुत ज़्यादा डेकोरेटेड होती थी। ये सारी चीज़ें उसमें आसानी से देखने को मिलती हैं उनकी पेंटिंग्स में। तो अब आगे हम देखेंगे कि जो वो क्राउड सीन्स भी बनाते थे, लाइनर ब्यूटी, आर्किटेक्चर है, पॉइंट बहुत अच्छे तरीके से वो पेंट कर पाते थे। और Kishangarh sub school जो थी वो और इस सब स्कूल से बड़ी मानी जाती है एक तरह से, क्योंकि ज़्यादातर अगर ध्यान दोगे, अगर क्वेश्चन पेपर का ध्यान दोगे बोर्ड का, तो Kishangarh sub school से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, क्यों बनी ठनी से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। तो एक तरह से इसे कह सकते हो कि ये इम्पोर्टेंट भी रहा है सब स्कूल्स में। तो अब नेक्स्ट जो सब स्कूल है वो जयपुर सब स्कूल से, इसके क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं स्क्रीन पे। तब इसके इंट्रोडक्शन की बात की जाएगी तो जयपुर जो है कि राजस्थान का कैपिटल भी रहा है। 1727 में महाराजा सवाई जय सिंह ने इसको फाउंड किया था और विद्याधर भट्टाचार्य ने इसको डिजाइन, जो सिटी का प्लान है वो डिजाइन किया था, और इसे हम पिंक सिटी के नाम से भी इंडिया में जानते हैं। अब इसकी आगे बात की जाए तो यह जो sub school Jaipur sub school था वो एटीन सेंचुरी में लाइमलाइट में आया था, मतलब उस समय पे दिखने लगा था, जो जयपुर सब स्कूल था उस समय दिखने लगा था लोगों को। और इस पर पूरी तरीके से मुग़ल इफेक्ट ज़्यादा दिखता है। जयपुर के सब स्कूल्स में मुग़ल का इफेक्ट ज़्यादा दिखता है। बिहारी सतसई मनु जो मनु स्क्रिप्ट थी इस, इस स्कूल में ज़्यादा पेंट की गई है। और जो origin and development Jaipur school का रहा है वह जो सेवनटीन हंड्रेड से नाइनटीन हंड्रेड के बीच में इस इन्हीं प्लेस जयपुर के प्लेस में माना जाता है, ऐसा माना जाता है उसी, उसी टाइम के बीच में ये जयपुर का Origin and development हुआ था। और इसमें ज़्यादातर खास बात यह है कि इस जयपुर सब स्कूल में मुग़ल का इफेक्ट ज़्यादा होने लगा था, वो ज़्यादा दिखने लगा था। और यह स्कूल राजा सवाई राम सिंह के समय पीरियड से तो थोड़ा सा अपने जो उसका मेन पॉइंट होता है, जो हाई पॉइंट होता है, वहाँ से नीचे की तरफ आने लगा था। वो बेसिकली एक तरह से ये कह सकते हो कि ध्यान ना देने के कारण ऐसा भी हो सकता है कि उनके टाइम पे वो धीरे-धीरे नीचे की तरफ आना लग, आने लगा था। तो मेन तरीके, मेन रूप से इसमें म्यूजिकल कंसर्ट होते थे, उसको दिखाया जाता था। इस स्कूल में ऐसा पहली, ये वर्ड पहली बार आ रहा है पूरे सब स्कूल्स में कि म्यूजिकल कंसर्ट भी दिखाया जाता था। बर्ड एनिमल्स के पेंटिंग बनाए गए हैं, हेल्दी काउस की बनाई गई हैं और कृष्ण लीला की पेंटिंग जयपुर में बनाई गई है।
जो सब्जेक्ट मैटर है, थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन था वीडियो में, तो सब्जेक्ट मैटर में ये सारी चीज़ें मैंने बताई, म्यूजिकल कॉन्सर्ट ये सब्जेक्ट मैटर में आता है। और पेंटिंग जो रागमाला पे बनाएगी, हंटिंग सीन्स पे बनाएगी, पोर्ट्रेट्स बनाएगी, रोमांटिक सीन्स बनाएगी, नायक वेद बनाया गया, नेचर की बहुत सारी चीज़ें बनाएगी। तो ये सारी चीज़ें म्यूजिकल कंसर्ट, बर्ड, एनिमल्स, ये सारी चीज़ें उस पर टॉपिक में वो लेते थे। मेन कैरेक्टरिस्टिक्स की बात की जाए तो वो एनिमल, बर्ड्स, जो सीज़न होते हैं गर्मी के, ठंडी के, ये सारी चीज़ें, राग रागनियों के फिगर बहुत अच्छे से बनाए हैं। और जो जयपुर sub school था तो उसमें हम देखते हैं कि एक जो रोमांस होता है, लोगों जो कपल्स के बीच में रोमांस होता है या जो रोमांस के सीन होते हैं, उसमें एक अलग टेक्निक यहाँ पे जयपुर sub school में देखने को हमें मिलती है। तो कलर्स जो होते थे वो बहुत ही पॉलिश्ड वे में लगाए गए हैं, बहुत लाइंस जो हैं बहुत अच्छी और ग्रेसफुल हैं। जो फिगर हैं, जो ड्राइंग्स हैं, उसमें प्र, प्र, जो प्रोपोर्शंस की सारी चीज़ें हैं बहुत अच्छे से दिखाई गई हैं। सॉफ्ट और ब्यूटीफुल जो रोबोट्स बॉडी बनाए गए हैं, राउंड नोज़ है, ब्राइट कलर्स हैं। जो मैन है वो लूज़ पैजामा पहने हुए, फी, फी, जो फीमेल्स हैं वो ट्रेडिशनल ड्रेसेस जो उस समय उस समय के कल्चर में जो आसपास जो ड्रेसेस फेमस थी उसको पहने हुए हैं। और जो ब्रेस्ट हैं, जो रेड लिप्स हैं, आलमंड्स हैं, आलमंड्स टाइप जो लाइक मतलब आलमंड्स की तरह से आइज़ बनाई गई हैं। तो बहुत अच्छी तरीके से ये सारी चीज़ें उनकी जो बॉडीज़ है, ट्रांसपेरेंट कपड़े में जो बॉडीज़ दिखती है और जो रेड लिप्स है, जैसे जो ना ट्रांसपेरेंट कोई चुन्नी लिया हुआ है तो अंदर की बॉडी जो भी पहना है वो दिखेगा, तो वो सारी चीज़ें की बात हो रही है। तो वो सारी चीज़ दिखेंगे और क्राउड के सीन्स, वॉल पेंटिंग्स, ये सारी चीज़ें उस समय में बहुत अच्छे तरीके से बनाई गई हैं। तो ये इसके बाद हमें ये देखने को मिलता है कि जो जयपुर sub schools है तो राजस्थान के अंदर ये सारी चीज़ें जो जयपुर पर्टिकुलर जयपुर की थी वो दूसरे जो सब स्कूल्स हैं उनसे थोड़ी सी अलग और अच्छी थी। और इसके बाद हम बात करेंगे जो सब स्कूल्स की, वो बीकानेर सब स्कूल है और इसके क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं। अब इसके इंट्रोडक्शन की बात करेंगे तो बीकानेर जो है वो Rajasthani painting में एक अपना इम्पोर्टेंट प्लेस रखता है, एक इम्पोर्टेंट सेंटर रहा है जहाँ पे पेंटिंग्स बहुत अच्छी हुई हैं।
यहाँ पे दो तरह की पेंटिंग पाई गई हैं इस sub school में। तो पहला वो जो आर्टिस्ट जो होते थे कि जो यहाँ से भगा दिए गए थे, जो यहाँ पे कहीं से आके बसे हुए थे वो आर्टिस्ट थे। पहला तो ये तरह की पेंटिंग जो यहाँ पे आर्टिस्ट बाहर से आए थे उनकी पेंटिंग, और एक ये तरह की पेंटिंग थी जो कि यहाँ पहले से चलती थी। एक टेक्निक ये होगी जो पहले से यहाँ पे चल रही है, और दूसरी टेक्निक ये जब मुगल्स आते हैं और उनके द्वारा जब मिलने से दूसरी टेक्निक बनती है तो ये तो बीकानेर में ये दोनों चीज़ें दिखती हैं। उनकी पहले की टेक्निक वाली पेंटिंग भी जब उनके आ जाने के बाद बाद वाली पेंटिंग्स भी देखने को मिलती है। तो ये दो तरह की टेक्निक बीकानेर में देखने को आसानी से मिलती है, मतलब हम उसमें फ़र्क कर सकते हैं, हाँ ये टेक्निक अलग है, ये अलग है। और जो बीकानेर में सबसे विकसित जो पेंटिंग्स थी उसमें जो चंद्र महल और सुजान महल में देखने को मिल सकती है, उनकी पेंटिंग्स जो बनाई गई उसमें देखने को मिल सकती है। और राग माला बारहमासा जो उनकी दीवार पे अनूप महल है, फूल महल की दीवार पे रागमाला बारहमासा बनाई गई, उसमें भी बीकानेर की क्वालिटीज़ देखने को हमें मिल सकती है। तो इस टाइम के जो आर्टिस्ट है वो मोस्टली मुस्लिम आर्टिस्ट होते थे, ज़्यादातर मुस्लिम होते थे, हिंदी हिंदू कम थे, मुगल्स भी आ गए थे, वो मुस्लिम ही थे। तो जब सब्जेक्ट मैटर लिया गया है वो Ragmala Baramasa, hunting scenes, court scenes, lovers के सीन्स, रिलीजियस सीन्स, नाइट के सीन्स, ये सारी चीज़ें ली गई हैं। रामायण, महाभारत और कृष्णा लेजेंड्स, ये सारी चीज़ें सब्जेक्ट में ली जाती थी। उसकी मुख्य विशेषताओं की बात की जाए तो उसमें बात की जाएगी कि तो जो ह्यूमन फिगर थे वो छोटे बनते थे, लिप्स जो वो पेंट की हुई बनाई जाती थी, आइज़ हाल्फ आधी खुली हुई बनाई जाती थी, चिन जो था वो छोटा था, और जो उनके कमर थी बहुत पतली बनाई जाती थी। और आर्किटेक्चर जो भी बैकग्राउंड में आर्किटेक्चर दिखाया जाता था वो मुग़ल स्टाइल से बना हुआ दिखाया जाता था। और लेडीज़ जो थी वो घाघरा पहनी हुई दिखाई जाती थी, और जो और वो बहुत डेकोरेटेड दिखाया गया है, फाइन लाइनिंग दिखाई गई है, वर्क जो भी वो आर्ट वर्क से उसमें फाइन लाइनिंग देखने को मिलता है। जो क्लाउड से वो भी बहुत अच्छे तरीके दिखाया गया है, रेनी सीजन्स को दिखाया गया। ये देखो अलग पॉइंट है कि बीकानेर में रेनी सीजन्स को भी दिखाया गया, उसमें लाइट एंड लाइन्स और जो लाइटिंग होती है पेंटिंग की, वो सारी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से दिखाई गई हैं। और इसके बाद बात की जाएगी तो जो जंगल सीन्स बनाए गए हैं उसमें, और जो लाइट कलर्स में जो लाइट होनी चाहिए और दूसरे कलर्स के साथ जो मिक्सिंग थे, वो सारी चीज़ें बहुत अच्छे से यहाँ के आर्टिस्ट जानते थे। एक कलर को दूसरे कलर से मिक्स करके नए कलर को बनाना, ये टेक्निक उन्हें बहुत अच्छे तरीके से आती थी और वो बहुत अच्छे तरीके से देख ये सारी चीज़ों को कर पाते थे। तो लेकिन जब बीकानेर स्कूल्स कब ये सारा जो अच्छी चीज़ें बीकानेर में चल रही थी और वो अपने प्लेस जो थी हाई करती जा रही थी, अपने हाईएस्ट प्लेस की ओर बढ़ रही थी। तो उसी बीच में जब मुगल एम्परर औरंगज़ेब आता है तो मुगल जब पढ़ोगे तो जाने, जानोगे कि जो औरंगज़ेब था वो आर्ट लवर नहीं था। तो इसकी वजह से फिर जो पैशन था औरंगज़ेब में वो बहुत ठंडा था पेंटिंग के लिए और धीरे धीरे बीकानेर पे भी इसका असर पड़ता रहता है और फिर धीरे धीरे वो सारी चीज़ें अपने डाउनफॉल होने लगता है। वो सारी चीज़ें डाउनफॉल होने लगती है, जितनी अच्छी तरीके से वो बढ़ती हैं, उसी, उतनी ही तरीके से वो फिर नीचे आती जाती हैं। तो ये सारे सब स्कूल्स हैं और इसके जो क्वेश्चन के आंसर थे, आंसर देने का तरीका यही है। उसके सब introduction part, subject matter, main character characteristics, ये जो उसके फिगर्स थे वो कैसे थे, कलर स्कीम, तो इसके साथ साथ आप आंसर सारा दोगे। और इसके साथ साथ ये आंसर जो आप देखे हो, इसके साथ साथ अगर बुक के भी कुछ मैटर्स आप डाल देते हो तो और ज़्यादा क्रिएटिव आंसर हो जाएगा और ज़्यादा इंप्रेसिव आंसर हो सकता है। लेकिन अगर इतना भी लिखते हो तो भी कोई गलत नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में आपको इससे जो पेंटिंग्स हैं उससे रिलेटेड सारी चीज़ें मिलेंगी। तो वीडियो को पूरा देखिए, समझिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए।